नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। लगातार दिल्ली के सीएम Arvind kejriwal की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही है, जहां वो ऑलरेडी शराब घोटाला मामले में ED के समन का सामना कर रहे थे, तो वहीं अब जल बोर्ड घोटाले को लेकर के भी उनकी मुश्किलें बढ़ चुकी है। दरअसल ED ने उन्हें आज यानी कि 18 मार्च को पेश होने के लिए समन जारी किया था, लेकिन Arvind kejriwal एक बार फिर से बचते हुए नजर आए हैं और उन्होंने दफ्तर जाने से इनकार कर दिया है। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि आखिर Arvind kejriwal ना तो शराब घोटाला मामले में ED का सहयोग कर रहे हैं और ना ही अब जल बोर्ड घोटाला मामले में ED का वो सहयोग कर रहे हैं। ऐसे में क्या Arvind kejriwal भाग रहे हैं, बच रहे हैं या फिर उनकी गिरफ्तारी तय है, ये जानते हुए भी वो बार-बार अपना बचाव कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार अजय जी। सर, स्वागत है आपका। एक बार फिर से Arvind kejriwal ने नहीं जाना पसंद किया है और बाकायदा आम आदमी पार्टी ने ED के समन को भी गैर कानूनी अवैध बताया है। क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, इसमें ऐसा है कि Arvind kejriwal एक्चुअली में पूछताछ से भाग रहे हैं और डर रहे हैं, चूँकि ये बहुत बड़ा घोटाला है। आपको बता रहे हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग का वो शराब घोटाला और इधर जल बोर्ड वाला घोटाला बहुत बड़ा घोटाला है और ये इन इसमें मेन किंग पिन यही है। इसमें कई लोगों की अरेस्टिंग भी हुई है, इसमें भी हुई, जल बोर्ड में भी। और जो दूसरा इनका मनी लॉन्ड्रिंग का घोटाला है जिसमें 21 को बुलाया गया या 9-8 सम्मन पहले मिल चुके हैं, दोनों में बहुत बड़े लेवल के घोटाले में ये भी ये इन्वॉल्व हैं। ये बात बाकायदे कई लोगों ने कबूली, कई लोगों ने बताई, एफिडेविट दिया, जांच हुई, जांच के बाद सीबीआई जांच हुई, सीबीआई ने जांच के बाद ED ने। अब ये जो है इसमें नहीं गए, ये एक बहुत बड़े। दूसरी बात इनका, इनका और साथ में गोपाल राय जी का, इन सब का ये कहना है, राघव और साथ में सौरभ भारद्वाज ने भी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि ये सब जो है ये गैर कानूनी है, जबकि ये कानूनन था। सम्मन पे ही इनको सज़ा हुई, इन्होंने जुर्माना भरा, 15,000 की एक पेनाल्टी दी, इसके बाद 1 लाख रुपए का श्योरिटी बॉन्ड दिया सम्मन पे ही। तो सम्मन पूर्णतः कानूनी था, नहीं तो कोर्ट उस समय कह देती कि ये सम्मन गैर कानूनी, इसीलिए इनको ऊपर फाइन हुआ। परंतु ये ओवर कॉन्फिडेंस और ये किसी भी अदालत को ये मजाक समझते हैं और कहीं पर भी ये सबसे ऊंचे अपने को समझते हैं, सबसे बड़ा ये अपने को समझते हैं। जहाँ पे हारने लगते हैं वहाँ ही माफ़ी मांग लेते हैं। अब आज इनका ना जाना अपने आप में एक ताजुब की बात, जबकि ED ने सम्मन इनको बाकायदे, अभी ये कोर्ट गए थे 16 तारीख को, तो वहाँ पर ये बहुत उससे गए और जा करके ये जुर्माना भर चुके हैं। अब इनका दूसरा सम्मन भी है, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर के उस शराब घोटाले में, वो 21 मार्च को। अब नवा सम्मन जो है, अब देखे ये जाते कि नहीं, ये एक्चुअली में रिकॉर्ड बनाना चाहते थे और इन्होंने रिकॉर्ड जो है झारखंड के चीफ मिनिस्टर का रिकॉर्ड तोड़ दिया अब ये अपना एक रिकॉर्ड बना करके और इनका ना जाना जो है बहुत साफ है कि ये अपने उससे बच रहे हैं, चूँकि इतने बड़े लेवल का घोटाला है। उससे भी ज़्यादा इनके लिए सबसे बड़ी बात है, पूरे पूरे इन घोटालों में इन्वॉल्व लोग जैसे जैन थे, जैन को भी आज सुप्रीम कोर्ट से आ, से जो जमानत ये लिए थे स्वास्थ्य आधार पर, वो भी खारिज हो गई और उनको तुरंत ही जेल जाने के लिए कह दिया गया। स्वास्थ्य मंत्री जो था वो स्वास्थ्य कारणों से, ताजुब ये देखिए, स्वास्थ्य कारणों से घर पर आराम कर रहा था और उसने जमानत ले ली थी और इंटरिम बेल ले ली थी। और इंटरिम बेल के अलावा जेल में भी वो खूब मालिश करवाता था, खूब अपना वो सब बाकायदे उसको वीडियो जाहिर हुए थे। और ये स्वयं स्वास्थ्य मंत्री था, जेल विभाग भी इन्हीं के सरकार के अंडर में आता। तो इधर ये चले गए, इनके जितने साथी थे वो सभी चले गए। नायर भी जेल में है, मनीष सिसोदिया भी जेल में है और संजय सिंह भी जेल में है। और ताजुब की ये बात देखिए कि किसी की जमानत नहीं हो रही। मनीष सिसोदिया पे कोर्ट ने स्पष्ट कह दिया कि बहुत संगीन अपराध है, ये गवाहों को प्रभावित कर सकता है और इनका यही पोजीशन संजय सिंह को भी जमानत नहीं मिल रही है। अब इनको जो जमानत इंटरिम मिल गई थी उनको ने, अब इनकी पोजीशन है। और इसके लिए आपको बता रहे हैं, मनजिंदर सिंह सिरसा ने कहा है कि अगली बारी केजरीवाल की है, ये नहीं बचेंगे, इनका कोई भी साथी नहीं बचा हुआ है और केजरीवाल जल्द ही सलाखों के पीछे होंगे। इनकी सही जगह, मनजिंदर सिंह सिरसा ने कहा, सही जगह इन्होंने इतना करप्शन किया है, करप्शन वालों को जेल ही होनी चाहिए, इनके सभी लोग जेल में हैं। वहीं आपको बताना, सौरभ भारद्वाज ने भी आज कहा है कि BJP किसी भी तरह आज Arvind kejriwal को सलाखों के पीछे करना चाहती है, चूँकि पूरे देश में इंडी गठबंधन के लिए ये मीटिंग करना चाहते हैं। आपको क्लियर कर दें, इंडी गठबंधन से आपका कोई गठबंधन नहीं हुआ है और आप पार्टी जो पंजाब में है, जो वहाँ अच्छी फाइट कर रही है, दिल्ली में आप पार्टी फाइट नहीं करी, केजरीवाल की पार्टी का सिर्फ यहाँ पे गठबंधन हुआ है, सीटों का एडजस्टमेंट हुआ है। इनको किसी भी पार्टी ने ना कभी बुलाया, ना अभी इनको भाषण देने के लिए, प्रचार के लिए इंडी गठबंधन बुला रही, क्योंकि इनकी खुद इतनी ज़्यादा बदनामी हर पार्टी जानती है कि इनसे हमारा खुद नुकसान हो जाए। इवन Congress में भी दोनों लोग संयुक्त मीटिंग नहीं करेंगे, ये पहले से तय है। मान ने इस पर स्पेशल इंस्ट्रक्शन कर दिया और यूपी में ख़ास तौर से यूपी वालों ने भी कह दिया था कि ठीक है, हमें आप लड़ाइए नहीं, मगर कोई गठबंधन। तो ये भी सौरभ भारद्वाज की जो बात है, इंडी गठबंधन का प्रचार करना चाहते हैं, ये भी बात कोड़ी। उधर गोपाल राय ऑलरेडी कह चुके हैं कि ये ED ने गैर कानूनी दिया है, लोकसभा चुनाव में प्रचार करने से रोकने के लिए ये बैकम योजना है और अदालत जो है अदालत वैध या अवैध का फैसला करेगा और ये जो सम्मन है ये अवैध। ताज्जुब की बात यह है, इन सब के बावजूद भी केजरीवाल कतई भी अभी कोर्ट में जाके माफ़ी मांगते हैं। मानहानि के मामले में ऐसे हुआ कि मोदी जी के मानहानि पे अदालत ने कहा माफ़ी मांग लो, तो इसके पहले भी इन्होंने यही किया कि जेटली वाले में जा कर के हाथ पैर जोड़ करके माफ़ी मांग ली। एक अमृतसर का केस था पंजाब का, वहाँ जाके माफ़ी मांग ली। बाद में संजय सिंह सिसोदिया जब मालूम हुआ तो ताजुब मान गए। और इनका ना जाना आपको बताना है, ये गिरफ्तारी से बचेंगे। दूसरी आपको बता दें, इनको जो जल बोर्ड का था उसमें बाकायदे एफआईआर हुई थी, जल बोर्ड के कर्मचारियों ने उन्होंने कंप्लेन की थी, फिर जांच हुई, सीबीआई ने जांच हुई, सीबीआई ने इनके मामले पर फिर एफआईआर हुई, एफआईआर करके ED को दिया गया, जिसमें आप समझ लीजिए कि एफआईआर पर आधारित है तकनीकी पात्रता मापदंड पूरे नहीं करने पर Delhi Jal Board की ओर से इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड को 38 करोड़ रुपए का ठेका की अनियमितताओं के आरोप है, तो 38 करोड़ रुपए का, और उसमें बाकायदे इकतीस जनवरी को Delhi Jal Board के पूर्व chief engineer Jagdish Kumar Arora arrest हो चुके हैं और जो ठेकेदार था अनिल कुमार अग्रवाल वो अरेस्ट हो चुका है। Delhi Jal Board ने मामले की जांच में ये पाया कि भ्रष्टाचार के माध्यम से प्राप्त धन दिल्ली की सत्तारूढ़ पार्टी आपको कथित तौर पर चुनावी फंड के रूप में भेजा गया, मतलब Arvind kejriwal को। ये जांच में उस समय माना गया था, फिर सीबीआई की जांच में, सीबीआई के जांच के बाद ED की जांच में। तो अब ये पोजीशन है। इसके अलावा आपको बता रहे हैं कि वीरेंद्र सचदेवा जी ने भी और हरीश खुराना ने भी, ने भी इस बात को माना कि ये गलत हैं और इनकी जेल जाएंगे। और तमाम वकील हैं इन, और इनके जो वकील मनु संघवी जो हैं वो भी आज जो जिस तरह का तर्क के लिए मतलब आज इनके यहाँ गए थे, बैठ बैठे थे, तो उससे ये लग रहा साफ कि केजरीवाल अब बचेंगे नहीं, क्योंकि मनु संघवी भी इसमें किनारा करने लगे।
फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के अजय पत्रकार जी ने अपनी राय रखी है। इस खबर पर आपकी भी जो राय हो हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।